हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की MTS की फॉर्म है, आप कैसे स्टेप बाय स्टेप इस फॉर्म को भर सकते हैं। दोस्तों, अगर प्रॉपरली आपने इस वीडियो को एक बार देख लिया तो आपको कहीं नेट ना कहीं कैफ़े पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको यहाँ से हम रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक दिखाएंगे कि आप इसे कैसे रजिस्ट्रेशन कर कर प्रिंट कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर दी जाएगी, क्योंकि दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन के अंदर कोई मिस्टेक नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों रजिस्ट्रेशन एडिट करने का ऑप्शन दोबारा नहीं दिया जाता है। फॉर्म अप्लाई के एडिट का ऑप्शन आ जाता है, पर रजिस्ट्रेशन को है जो आपको री री चांस नहीं दिया जाता है, आपको जो है कि आप अपनी मिस्टेक को सुधार सकें। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को प्रॉपरली पूरे ध्यान से स्टेप बाय स्टेप देखना है। और साथ ही मैं दोस्तों आपको बता दूं कि कल मैंने बताया था कि एसएससी अपनी साइट को पाँच बजे के बाद अपडेट करता है, और एसएससी ने अपने जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसे अपडेट कर दिया है और इसकी लिंक को एक्टिव कर दिया है कि आप रजिस्ट्रेशन और जो है आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों मैंने बताया है कि अट्ठारह साल के सारे कैंडिडेट हैं इस फॉर्म को भर सकते हैं, वो सिर्फ टेंथ पास होने चाहिए। और दोस्तों आपको इसमें कोई भी एक्स्ट्रा डिग्री डालते हैं तो आपकी इसके लिए जो है प्रेफरेंस आपको नहीं दिया जाएगा। सिर्फ ये टेंथ बेसिस पे मल्टीटास्किंग की जो है रिक्रूटमेंट निकाली गई है। लगभग आठ हज़ार पोस्ट के लिए ये रिक्रूटमेंट निकाली गई है। एक बार दोस्तों आप प्रॉपरली इस वीडियो को देख लीजिएगा तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने मोबाइल से घर बैठे आप इस फॉर्म को स्टेप बाय स्टेप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना समय गंवाए इस फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है और कहां से आपको Apply link मिलेगा हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे देंगे। साथ में डिस्क्रिप्शन में Notification link और Apply link दोनों ही है, आप वहाँ से जाकर डायरेक्ट भी आ सकते हैं और इसके वेबसाइट भी लिंक रहेगा, आप वेबसाइट पर लिंक पर भी आकर आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों मैं आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हैं कि हैं, तो चलिए ऑफिशियल वेबसाइट से हम बताते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों कर जाते हैं कि अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि एसएससी के अगर कोई भी रिक्रूटमेंट आती है या एसएससी के एडमिट कार्ड और सिलेबस के बारे में कोई भी अपडेट आएगी तो सबसे पहले हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक वीडियो बनाकर शेयर कर दिया जाएगा। और साथ ही दोस्तों आपने हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे भी अगर कोई अपडेट आती है तो सबसे पहले हम अपडेट कर देते हैं नोटिफिकेशंस के माध्यम से, जिस भी माध्यम से वीडियो बनाकर आप तक उस वीडियो को शेयर कर देते हैं, तो वहाँ भी ज्वाइन जरूर हो जाइएगा। डिस्क्रिप्शन में संकर सबका लिंक है, आप वहाँ पर जा सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों सबसे पहले आपको एसएससी लिखकर जो गूगल पर आ जाना है, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से भी आ सकते हैं। तो यहां पर आने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि हम staff selection commission government of India के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पाँच फरवरी को जो है notice of multitask non technical staff examination की जो है पीडीएफ आ चुकी है। इस पीडीएफ का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इस पीडीएफ को है पूरी इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है, ये सही डाउनलोड आपको हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि लगभग आठ हज़ार वैकेंसी निकाली गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी मैं दिखा देता हूँ, पहले यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि आपको एससी और एसटी के लिए पाँच साल, ओबीसी के लिए तीन साल और पीडब्ल्यूडी के लिए दस साल, पीडब्ल्यूडीओ से तेरह साल और पीडब्ल्यूएससी और एसटी और जो एक्स सर्विस मैन को कितनी रिलैक्सेशन मिली, एज में छूट मिली है। और लगभग दोस्तों इसकी वैकेंसी आठ हज़ार के ऊपर है, आठ हज़ार प्लस वैकेंसी है। मैं आपको यहाँ पर बताऊँ, और जो सैलरी है वो भी आपकी काफ़ी ज़्यादा हैंडसम है। तो इस notification को आप पूरा पढ़ लीजिएगा, यहाँ से इसके बारे में पूरी रिक्रूटमेंट दी हुई है, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि आप कैसे अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है Apply link आ रहा है, अप्लाई। तो इस अप्लाई पर यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देख सकते हैं कि हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस फंस गया। तो अब दोस्तों आप यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि आप सोच रहे होंगे यहाँ पर तो MTS का यहाँ पर लिखा हुआ नहीं, क्योंकि C G L, C G L, steno, J E, C R P F constable, J H, other पे। तो यहाँ पर दोस्तों अदर वाले सेक्शन पे आपको क्लिक करना है। अदर वाले सेक्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से आप इसकी जो है आप जो notification डाउनलोड को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अप्लाई करने के लिए क्लिक करिएगा तो आप इसके ऑफिशियल पेज पर आ जाइएगा। यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने जो है ये पेज आ चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों पहला जो नए यूज़र हैं उनके लिए रजिस्ट्रेशन पहले हो चुका है, वो पासवर्ड यहाँ पर डालकर अपने कैप्चर लॉगिन कर सकते हैं। अगर जो दो कैंडिडेट नए यूज़र हैं उनके लिए न्यू यूज़र नया रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो दोस्तों नया रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पर आपको एक क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, क्योंकि दोस्तों अभी वेबसाइट का लिंक एक्टिव किया गया है तो ये वेबसाइट कुछ टाइम तक थोड़ी बिजी रहेगी या डिस्टर्ब रहेगी, थोड़ी धीरे धीरे आपको वेट करना है। दोस्तों इस वेबसाइट को खुलने में कम से कम हो सकती है कि पाँच मिनट का टाइम भी आपको लग सकता है, इसलिए थोड़ा इसमें थोड़ी देरी होगी, आपको इसके लिए सोचना नहीं है। जल्द ही आपके रजिस्ट्रेशन की लिंक जो है इस पर खुल जाएगी। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे सामने जो है रजिस्ट्रेशन की जो पेज खुल चुकी है, लगभग तीन पेज में आपको जो है इसकी जो है अपलोडेशन करनी है, आपकी डॉक्यूमेंट लगानी है। यहाँ पर दोस्तों आपकी बेसिक बेसिक डिटेल्स मांग रही है। यहाँ पर आपको जो है अपनी कॉन्टैक्ट की डिटेल डालनी है, एड्रेस यानी, और यहाँ पर आपको फ़ोटो सिग्नेचर डालनी है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल बता देता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आधार कार्ड, यहां पर अगर आपके पास आधार कार्ड है या नहीं आपको यहां बताना है। अगर यस है तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपको यस करना है। यस करते ही दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ नया इंटरफेस आएगा। यहाँ पर क्लिक करने का ये ऑप्शन आपको भरना होगा। आपको यहाँ पर आईडी टाइप बतानी है। अगर आपने आधार कार्ड दे दिया है तो आपको आईडी टाइप यहाँ से बतानी है कि कौन सी आईडी लगेगी, और यहाँ से अपनी जो है वेरीफाई आपको यहाँ पर अपना नाम कर लेना है। और अगर आप किसी तरह का चेंज चाहते हैं, you have change your name, तो यहाँ पर यस वरना नो यहाँ पर छोड़ सकते हैं। आप यहाँ पर अपने फादर का नाम यहाँ डाल सकते हैं कैपिटल लेटर में। फिर से आप अपने फादर का नेम को वेरीफाई करेंगे, मदर नेम डालेंगे और साथ में दोस्तों यहाँ पर आप मदर नेम को वेरीफाई कर लेंगे। यहाँ पर वही सेम चीज़ जो है यहाँ पर आपको दोबारा लिखना है। डेट ऑफ बर्थ टेंथ के मार्कशीट के अनुसार लिखना है दोस्तों।
ना कोई अपने से, ना कोई आधार कार्ड पे। जैसा कि दोस्तों जो टेंथ में मार्कशीट में आपका जो दिया हुआ है वैसा ही आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपकी जो है टेंथ की डिटेल डालनी है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, आप कौन से बोर्ड से हैं, जिस बोर्ड से हैं आप वहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। आप जिस बोर्ड से भी हैं, सीबीएसई से हैं या स्टेट बोर्ड से, जिस बोर्ड से हैं आप यहाँ पर अपने बोर्ड का नेम जो है वेरीफाई कर लेंगे और साथ में यहाँ पर आप अपने रोल नंबर डाल लेंगे जो आपकी टेंथ की मार्कशीट पर रहती है। रोल नंबर डालने के बाद दोस्तों फिर से verify roll number, year of passing, आप कौन से 2013, 2012, 2018 या 2010 में किस साल पास किए वहाँ पास कर लेंगे। और आपको फिर से बार जो है पासिंग सर्टिफिकेट के हिसाब से जो आपकी कौन साल में पा, पास किए हैं वो वेरीफाई करना है। जेंडर यहाँ से आपको मेल या फीमेल है, फिर से आपको यहाँ वेरीफाई कर लेना है। आप यहाँ से जो है ये आपकी जो है लीव ऑफ एजुकेशन यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है कि कौन सी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा आपकी टेंथ है, मैट्रिक है, यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। और साथ ही में जो है आपकी लेवल ऑफ ग्रेजुएशन ज़्यादा से ज़्यादा जो इसमें आप दे सकें तो यहाँ पर आपको अगर अभी टेंथ के बाद टेंथ है तो यहाँ टेंथ ही डालेंगे। अगर इसके बाद आपके पास कोई पोस्ट है यानी मान ली ग्रेजुएशन है तो आप यहाँ पर ग्रेजुएशन भर सकते हैं। और साथ में अपने मोबाइल नंबर, फिर से आपको एक बार मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालना है, फिर से आपको यहाँ पर वेरीफाइड ईमेल आईडी कर लेना है। और आप किस स्टेट से हैं यहाँ पर आप, आप ऑल स्टेट्स के कैंडिडेट इसे सेलेक्ट, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आना है और सेव और नेक्स्ट पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। सेव और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स यानी एड्रेस आपकी मांगी जाएगी। एड्रेस मांगने के बाद आपकी यहाँ पर फ़ोटो सिग्नेचर आपको लगाना है। लगभग 20 फ़ोटो आपकी 20 से 30, 20 से 50 के बी के बीच में, और जो है सिग्नेचर आपकी जो रहेगी वो आपकी 10 से 20 के बी के बीच में रहेगी। ऐसे करने के बाद ये आपकी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है और आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर जो है आपको एक जो है मेल आएगा, एक एसएमएस आएगा जो एसएससी के तरफ से, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से भेजा जाएगा। वो रजिस्ट्रेशन आपको हमेशा याद याद रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप एसएससी की कोई भी रिक्वायरमेंट करते हैं तो आपकी बेसिक ये चीज़ आपसे पूछा जाएगा, रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा। उस रजिस्ट्रेशन को आप संभाल कर कहीं लिख कर आप रख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हर एक एसएससी के फॉर्म में आपको इस रजिस्ट्रेशन की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर दोस्तों ये प्रोसेस पूरा हो जाएगा। यहाँ से आपको देख लेना है कि अगर आपके पास आधार कार्ड है तभी आधार कार्ड भी यस करेंगे, अगर नहीं है तो यहाँ पर नो कर देंगे। और यहाँ से आप चुन चूज़ कर लेंगे कि आपके पास कौन सी है, स्कूल आईडी कार्ड है या voter ID card, PAN card या जो भी है, आपको एक जो है आप एक जो है आपको जो है आईडी देना ही पड़ेगा। आधार कार्ड दे दीजिए या आप आईडी टाइप चुन सकते हैं। तो ये थी आपकी बेसिक, जो आपकी बेसिक डिटेल्स थी।
टेंथ की मार्कशीट, आप कौन से ग्रेजुएटेड हैं, अगर हैं कि नहीं है वो भी आपको बताना है, या टेंथ ही है, टेंथ के बाद आपने पढ़ाई किया है कि नहीं किया है, इसके बारे में आप अगर जितनी टेंथ के बाद आपके पास जो क्वालिफिकेशन है उसकी डाल सकते हैं। आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल डालनी है और साथ में आपकी फ़ोटो सिग्नेचर भी डालनी है। फ़ोटो सिग्नेचर डालने के बाद आप इसके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों आपको डायरेक्ट अप्लाई करना है। कैसे डायरेक्ट अप्लाई करना है हम आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ से हो गया, यहाँ तक आपकी जो है अप्लाई कि आपको कैसे अप्लाई करना है ये हो गया। अब हम आपको बताते हैं कि आप रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे और इस फॉर्म की फ़ी कैसे पे करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इसकी इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको देता हूँ। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप वो बैक कर कर इस यहाँ पर आ जाएंगे, जो आपकी यूज़र नेम रजिस्ट्रेशन नंबर आई है और साथ में जो एसएससी ने अपना पासवर्ड भेजा है उसको यहाँ पर जो आपके मोबाइल नंबर और जो है ईमेल पे आपको आ जाएगा, वो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालनी है। पासवर्ड डालने के बाद जो आपकी आगे की प्रोसेस होगी हम आपको बताते हैं कि फॉर्म कैसे आपको फिल करना है। यहाँ तक हो गई दोस्तों, आप यहाँ से लॉगिन कर कर अपनी जो है फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों अगले के वीडियो में जो मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे फॉर्म फिल करना है और कैसे पेमेंट करना है। यहाँ तक दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि आपकी रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि दोस्तों स्टे रजिस्ट्रेशन दोस्तों एसएससी की एक बार होती है जो आपको ध्यान से करनी है, पूरे इंस्ट्रक्शन को पढ़कर स्टेप बाय स्टेप करना है। और जो मैं दोस्तों अगला वीडियो लाऊंगा उसमें मैं बताऊंगा कि आपको जो है यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है और कौन-कौन से स्टेट में आपको प्रीफरेंस देना है कि अगर मेरी एसएससी में ज्वाइनिंग होती है तो मेरी जो पहली प्रीफरेंस है जो स्टेट है उसी में आपकी जो है ज्वाइनिंग कराया जाए, उसको कैसे स्टेप बाय स्टेप डालना है मैं आपको पूरी इंस्ट्रक्शन स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो अगले वीडियो में पूरी इंस्ट्रक्शन बताऊंगा कि कैसे आपको फी पेमेंट करना है, कैसे प्रिंट करना है और साथ में कैसे आपको फॉर्म भरना है, मल्टी टास्क नॉन टेक्निकल का स्टाफ का फॉर्म कैसे भरना है स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर और कोई भी कंफ्यूजन या क्यूरीज है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। पाँच मिनट के अंदर आपकी हर कंफ्यूजन को दूर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगले के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे जो है रजिस्ट्रेशन करने के बाद इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।